Target with Alok online institute में मैं शिवांगी श्रीवास्तव आप लोगों का स्वागत करती हूँ। हम लोग टेक्सटाइल का सिलेबस देख चुके हैं, उसमें क्या क्या हम लोगों को पढ़ना है, इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे रंग के बारे में। आप सब लोग रंग के बारे में जानते होंगे कि रंग हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। रंग के द्वारा किसी भी वस्तु की सुंदरता को बढ़ाया जा सकता है और किसी भी वस्तु में विविधता भी रंगों के द्वारा लाई जा सकती है। आप लोग देखते होंगे कि कोई घर होता है, बना हुआ है, अच्छे से बना हुआ है, लेकिन अगर वो कलर नहीं होता है, उस पर रंग नहीं लगाया गया रहता, तो वो हमको उतना आकर्षित नहीं करता है। लेकिन जब उसको कलर कर दिया जाता है, अच्छे से पेंट कर दिया जाता है, तो वो जब कोई भी जाते समय भी हमारा ध्यान उसकी तरफ पड़ जाता है कि अच्छे से कलर लगा हुआ है कि कौन सा कलर लगा हुआ है। जैसे कि जब रंग जो होते हैं, रंग कोई भी रंग का प्रयोग हम हर जगह पे नहीं कर सकते। अगर हम घर में रंग का प्रयोग कर रहे हैं, कपड़े पहन रहे हैं, तो उस चीज़ का हमको ध्यान रखना चाहिए कि किस तरह के रंगों का प्रयोग कब करना चाहिए। तो इसके बारे में हम पूरा बात करेंगे। रंग क्या है, रंग का वर्गीकरण क्या होता है, इसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। तो रंग का स्रोत क्या है? प्रकाश। रंग का स्रोत प्रकाश होता है। आप लोग देखते होंगे कि जब अंधेरा हो जाता है रूम में, लाइट नहीं रहती है बिल्कुल, तो हमको कोई भी कलर नहीं दिखाई देता, सारे तरफ ब्लैक ब्लैक दिखाई देते हैं। और जैसे ही प्रकाश रोशनी पड़ती है तो हमको रंग जो होते हैं सभी रंग स्पष्ट दिखाई देते हैं। प्रकाश की विभिन्न लहरें जो होती हैं उसी के द्वारा हमको अलग-अलग रंग दिखाई देता है। प्रकाश की किरणें जिन रंगों, जिन लहरों को अवशोषित कर लेती हैं, वह कलर हमें नहीं दिखाई देता है। और प्रकाश की लहरें जिन, जिन रंगों को, जिन वस्तुओं को परावर्तित कर देती हैं, वह रंग हमें दिखाई देता है। तो रंग का स्रोत प्रमुख रूप से प्रकाश ही होता है। प्रकाश के द्वारा ही जब कोई भी वस्तु पे प्रकाश पड़ती है तो हमारे मस्तिष्क में एक विशेष प्रकार की उत्तेजना होती है, जिससे हमें ये एहसास होता है कि वह कौन सा कलर है। जब प्रकाश किसी वस्तु से टकराकर, किसी वस्तु से टकराकर परावर्तित होती है, परावर्तित होकर जब वह आंखों में प्रवेश करती है, तो उस समय हमें मस्तिष्क के नाड़ी केंद्र में प्रकाश रंग का बोध होता है। यानी कि हम कोई चीज को, किसी वस्तु पे जब प्रकाश पड़ती है तो हम उस चीज को देखते हैं, आंखों के द्वारा देखते हैं, लेकिन वहां से कोई कलर स्पष्ट नहीं होता कि कौन सा कलर है। मस्तिष्क के द्वारा यह निर्धारित किया जाता है कि वह कौन सा कलर है। फिर हम यह स्पष्ट करते हैं कि ये लाल कलर है, पीला कलर है या नीला कलर है। ठीक है। प्रकाश की जो लहरें होती हैं वह अलग-अलग लंबाई की होती हैं और अलग-अलग जो लंबाई की होती हैं ये अलग-अलग अलग-अलग रंग को प्रदर्शित करती हैं। जो प्रकाश की लहरें हैं वो अलग-अलग लंबाई की हैं और यह अलग-अलग लहर अलग-अलग रंग को प्रदर्शित करती हैं। उसी के आधार पर हमको अनेक प्रकार के रंग हैं जो वो दिखाई देते हैं।
प्रकाश की जो सबसे छोटी लहर होती है, प्रकाश की जो सबसे छोटी लहर है उससे हमको कौन सा कलर दिखाई दे रहा है? बैगनी रंग। प्रकाश की सबसे छोटी लहर से बैगनी रंग दिखाई देता है। वहीं पे प्रकाश की जो सबसे बड़ी लहर होती है उससे हमको लाल रंग दिखाई देता है। ये छोटी छोटी चीजें हैं, लेकिन यही प्रमुख रूप से पूछते हैं कि प्रकाश की किरणों से सबसे लंबी से छोटी से, तो ऐसे कभी भी क्वेश्चन आ जाए तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि प्रकाश की जो सबसे छोटी लहर होती है उससे बैगनी रंग दिखाई देता है और प्रकाश की जो सबसे बड़ी लहर होती है उससे लाल रंग दिखाई देता है। हमारी आंखों में प्रकाश ग्रहण करने वाली कोशिकाएं होती हैं। हमारी आंखों में प्रकाश को ग्रहण करने वाली कोशिकाएं होती हैं जो तीन ही रंग को, तीन रंग को ही ग्रहण करती हैं। ये तीन रंग कौन सा है? लाल, नीला और हरा। प्राथमिक रंग की अगर हम बात करेंगे तो वो अलग होता है, अभी हम लोग उसको भी पढ़ेंगे। लेकिन जो हमारे, जो हमारी आंखें होती हैं वह प्रकाश को ग्रहण, तीन ही प्रकाश की ग्रहण, प्रकाश की किरणों को ग्रहण करती हैं। उसमें से एक होता है लाल और नीला और हरा, और बाकी जो रंग होते हैं वह इन्हीं के मिश्रण के द्वारा हमें पता चलते हैं कि यह अधानी कलर है, ये नीला कलर है, ये बैगनी कलर है। इन्हीं के मिश्रण के द्वारा हमें प्राप्त होते हैं। यानी कि जो कोशिकाएं होती हैं वो बस तीन ही रंग को, लाल, नीला, हरा को ग्रहण करती हैं और इसी के द्वारा हमें और इसी रंगों के मिश्रण के द्वारा और भी रंग हमको दिखाई देते हैं। मॉडर्न सेंचुरी इंसाइक्लोपीडिया, ये परिभाषा पूछ सकता है, इसलिए मैंने इसको डाला कि मॉडर्न सेंचुरी इंसाइक्लोपीडिया ने क्या कहा है कि रंग प्रकाश का ही एक गुण है। रंग किसका गुण है? प्रकाश का गुण है, जिन्हें आंखें देखती हैं तथा जो विभिन्न प्रकाश लहरों से बने होते हैं। यानी कि रंग प्रकाश का गुण है जिन्हें आंखें देखती हैं और जो विभिन्न प्रकार के प्रकाश लहरों से बनी हुई हैं। हम लोगों ने पढ़ा सबसे बड़ी लहर से लाल रंग, सबसे बड़ी जो लहर होती है उसे लाल रंग और सबसे छोटी जो लहर होती है उसे बैगनी रंग बनता है। नेक्स्ट आता है रंगों का महत्व। रंगों का महत्व कुछ बिंदुओं द्वारा दर्शाया गया है कि रंगों के क्या-क्या महत्व होते हैं। पहला होता है रंग सुंदरता प्रदान करना, सबसे महत्वपूर्ण कार्य। कोई भी वस्तु में अगर हम सुंदरता प्रदान करने चाहते हैं तो अगर हम उसको कलर कर देते हैं, कोई भी, जैसे कि आप लोग देखते हो कि जब मूर्ति बनती है मिट्टी से, जब उसका पहले ढांचा बना लिया गया, मिट्टी से मूर्ति बना ली गई, तो वो सुंदर लगता है लेकिन उतना अधिक आकर्षक नहीं लगता है। लेकिन जब उसको हम कलर कर देते हैं, जब उसको कलर कर दिया तो उसकी सुंदरता में दोगुना चौगुना बहुत ज्यादा वृद्धि हो जाती है और वह बहुत सुंदर स्पष्ट सब मुख जो होता है, पूरा सारे अंग जो होते हैं पूरे स्पष्ट दिखाई भी देने लगते हैं और वह सुंदरता उनकी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। नेक्स्ट आता है रंग विविधता प्रदान करते हैं। आप लोग देखते हो कि जब मार्केट में हम लोग जाते हैं तो कई सारे कपड़े ऐसे दिखते हैं जिसके डिजाइन एक समान होते हैं, नमूने एक जैसे बने हुए हैं, डिजाइन एक जैसे बने हुए हैं, लेकिन क्या होते हैं कि रंग अलग अलग होने के कारण वह अलग अलग दिखाई देता है। एक ही नमूने बने होते हैं लेकिन एक कलर हमको नहीं पसंद आता है, वहीं पे दूसरा कलर हमको बहुत अच्छा लगता है। तो रंग के द्वारा किसी भी वस्तु में विविधता उत्पन्न की जा सकती है। एक समान वस्त्र हैं, जैसे कि जब बुनाई होते हैं, ग्रे गुड्स जो वस्त्र होते हैं वो भी देखने में एक समान होते हैं, तो परिसज्जा के द्वारा, रंगों के द्वारा उन्हें अलग अलग बनाया जाता है। तो रंगों के द्वारा, रंगों, रंगों के द्वारा किसी भी वस्तु में विविधता उत्पन्न की जाती है। जैसे कि किसी भी वस्त्र को अगर हम गर्म रंग की, गर्म रंग का प्रयोग कर लेंगे तो वो गर्मी प्रदान करने वाले वस्त्र बनेंगे। वहीं पे किसी भी वस्त्र में हम ठंडे रंग का प्रयोग करेंगे तो वह हमारे शरीर को शीतलता प्रदान करेंगे। रंग एक ही रंग का ही हमने एक ही वस्त्र में प्रयोग किया है, लेकिन अलग-अलग रंगों का प्रयोग करने से क्या है कि दो अलग-अलग रंग दो अलग-अलग प्रभाव भी उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट होता है रंग हमारे मनोभावों को बदलने में सहायक होते हैं। जो हमारे मनोभाव होते हैं, जैसे कि अगर ऐसे शांति नीरस रहा कोई रह रहा है, अगर उस घर में पूरा अच्छे से बैलून, कलर्ड बैलून लगा दिया, डेकोरेट कर दिया गया, तो बहुत उनके मनों को, मतलब मन को परिवर्तित करने में, अगर कोई उदास है तो उनको कलर्ड चीजें, कलर्ड फ्लावर ले जाके दे दिया जाए तो वो उनके मनोभाव को तुरंत परिवर्तित कर देता है। तो रंग जो है वो हमारे मनोभावों को परिवर्तित कर देते हैं। जहाँ पे जो घर है वो अगर कलर नहीं है तो वहां पे नीरसता लगती है थोड़ी सी, लेकिन जब कलर हो जाता है तो वो देखने में पूरी सुंदरता उसकी बढ़ जाती है और उसमें विविधता भी देखने को मिलती है और रंग हमारे मनोभावों को भी प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट होता है रंग रोशनी के आभास को घटा बढ़ा देते हैं। आप लोग देखते होंगे कि जो ज्यादातर घर को कलर व्हाइट कलर से किया जाता है, व्हाइट कलर क्या करता है, वह रंग रोशनी को और भी अधिक बढ़ा देता है। लेकिन वहीं पे जितने भी गाढ़े कलर होते हैं, जैसे काले कलर हो गए, ब्राउन कलर हो गए, यह रोशनी के आभास को और भी अधिक घटाते हैं। जैसे इस कलर का अगर हम रूम में लगा लेते, कलर कर लेते हैं, तो वहां पे अगर लाइट जलती भी है तो भी उतना ज्यादा उजाला नहीं आता है। वहीं पे अगर हल्के कलर से रंग, रंग घर रंगा गया हो, क्रीम कलर से, व्हाइट कलर से, तो ये जो रंग होते हैं इससे घर में अगर एक ही बल्ब जल रहा है तो भी लगती है कि रोशनी बहुत ज्यादा है। तो रंग जो होते हैं वह रोशनी के आभास को भी घटा के और बढ़ा के दिखाते हैं। नेक्स्ट है रंग स्थान के आकार को कम या अधिक कर सकते हैं। हल्के रंग का प्रयोग, अगर हम छोटा सा हमारा कमरा है और उसमें हम हल्के रंग का प्रयोग करते हैं तो हमारा कमरा क्या होगा, बड़ा दिखाई देगा।
कोई भी जगह पे जहाँ पे हम हल्के रंग का प्रयोग करते हैं, उससे जो वस्तु होती है, जो कमरा स्थान होता है, वो बड़ा दिखाई देता है। वहीं पे अगर कोई बड़ा कमरा है, अगर हम उनको छोटेपन का आभास दिखाना चाहते हैं कि थोड़ा सा छोटा दिखे, तो वहां पे हम गहरे रंग से कलर करते हैं। तो गहरे रंग के प्रयोग के द्वारा स्थान जो होता है वह छोटा दिखाई देता है। वहीं पे जब हम हल्के रंग का प्रयोग करते हैं तो जो स्थान होता है वह बड़ा दिखाई देता है। नेक्स्ट होता है रंग अभिव्यक्ति की क्षमता रखते हैं। रंगों के द्वारा अभिव्यक्ति होती है, जैसे कि अगर रोज की बात हम कर लें तो red rose, white rose, yellow rose, ये सारे किसी न किसी चीज के प्रतीक होते हैं जिसके द्वारा हम अपने मनोभावों को, अपने चीजों को हम व्यक्त करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है रंग का सिद्धांत। अनेक लोगों ने रंग से संबंधित सिद्धांत दिए कि कौन सा कलर प्राथमिक रंग के अंतर्गत आएगा, कौन सा द्वितीयक रंग आएगा, कौन सा माध्यमिक रंग आएगा। अनेक लोगों ने अपने अलग-अलग सिद्धांत दिए हैं जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पहला क्या होता है, रसायन शास्त्री, भौतिक शास्त्री, मनोविज्ञान और कला, सभी क्षेत्रों में रंग से संबंधित सभी क्षेत्र में दिए गए। रसायन शास्त्र के क्षेत्र में बताया गया कि रंग कौन कौन से होते हैं, भौतिक शास्त्र में भी अलग बताया गया, मनोविज्ञान में भी बताया गया कि कौन कौन से रंग हमारे मनोभावों को परिवर्तित करते हैं। कला, सभी क्षेत्रों में रंग से संबंध में सिद्धांत बनाए गए। पहला होता है रासायनिक सिद्धांत अथवा रंग कड़ी सिद्धांत अथवा पिगमेंट सिद्धांत, किसी भी नाम से पूछ सकता है। रासायनिक सिद्धांत, रंग कड़ी सिद्धांत या इंग्लिश में पिगमेंट सिद्धांत, कुछ भी करके पूछेगा वह उसका आंसर एक ही होगा, क्योंकि ये तीनों एक ही नाम होते हैं। इन्होंने बताया, रसायन शास्त्री में बताया गया है कि जो प्राथमिक कलर होते हैं, रसायन शास्त्रीय सिद्धांत में बताया गया कि जो प्राथमिक कलर होते हैं वो प्रमुख रूप से रासायनिक सिद्धांत के अनुसार जो प्राथमिक रंग होते हैं वो तीन होते हैं, पीला, लाल, नीला। रसायन शास्त्री में बताया गया कि जो प्राथमिक रंग होते हैं प्रमुख रूप से तीन होते हैं, पीला, लाल, नीला। इन्हें प्राथमिक रंग क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके कोई भी रंग को मिला के इन रंगों को नहीं प्राप्त किया जा सकता है। इन रंगों को अगर हम प्राप्त करना भी चाहेंगे, जो द्वितीय, तृतीय, द्वितीय मिला देंगे तो तृतीयक रंग बनेगा हमारा, तो अगर हम इनको प्राप्त भी करना चाहेंगे तो वो वास्तविक जो ये प्राथमिक कलर में जो कलर बन के आएगा वो हमारे तृतीयक चतुर्थक में नहीं बन के आएगा। उस कलर में थोड़ा सा धुंधलापन देखने को मिलेगा, लेकिन जो प्राथमिक कलर होते हैं वह अपनी अलग, उनके जो रंग का कलर होता है बिल्कुल अलग होता है, चमकदार होते हैं और इन इसलिए इन्हें प्राथमिक रंग कहते हैं क्योंकि इन रंगों को किसी भी रंगों के मिश्रण के द्वारा प्राप्त नहीं किया जा सकता। रसायन शास्त्र सिद्धांत कहता है कि प्राथमिक रंग तीन होते हैं और जो द्वितीयक रंग होते हैं वो भी तीन होते हैं। जैसे कि प्राथमिक रंग हमारे पीला, लाल और नीला, ये सारे हमारे प्राथमिक रंग हैं। अगर द्वितीयक रंग हमको प्राप्त करना रहेगा, द्वितीयक रंग कैसे प्राप्त करते हैं कि दो प्राथमिक रंगों को जब हम आपस में मिलाते हैं तो वहां पे हमको जो रंग बनता है उसे हम द्वितीयक रंग कहते हैं। द्वितीयक रंग प्राथमिक रंगों को, दो प्राथमिक रंगों को आपस में मिलाने से प्राप्त होता है और इसे सेकेंडरी कलर भी कहा जाता है। प्राथमिक कलर को प्राइमरी कलर और इसको द्वितीयक रंग को सेकेंडरी कलर कहा जाता है। तो यहाँ पे जब हम पीला और लाल को आपस में मिलाएंगे तो हमको कौन सा कलर मिलेगा? नारंगी रंग। पीला और लाल को जब हम आपस में मिलाएंगे तो हमारा द्वितीयक रंग कौन सा मिलेगा? नारंगी रंग। लाल और नीला को जब हम आपस में मिलाएंगे, जब लाल और नीला दो प्राथमिक रंगों को हमने आपस में मिलाया तो जो कलर बना वह है बैंगनी रंग। और वहीं पे पीला और नीला को आपस में मिला दिया गया तो कौन सा कलर बना? हरा रंग। यानी कि नारंगी, हरा और बैंगनी, ये तीनों जो होते हैं वह द्वितीयक रंग की श्रेणी में आते हैं, जबकि पीला, लाल, नीला प्राथमिक रंग की श्रेणी में आते हैं। इसको आप लोगों को नोट्स करना, नोट करना रहेगा। तो इसको पीला प्लस लाल, दो प्राथमिक कलर को हमने मिलाया तो हमारा यहाँ पे नारंगी रंग जो कि द्वितीयक रंग है वो प्राप्त हुआ। एक पीला और एक लाल से नारंगी रंग, वहीं पे हमने पीला और नीला रंग मिलाया तो हमको हरा रंग मिला, और लाल और लाल और पीला मिलाया तो हमको नारंगी रंग मिला, लाल और नीला मिलाया तो बैंगनी रंग मिला। इस यानी कि दो प्राथमिक रंगों के प्रयोग से एक द्वितीयक रंग प्राप्त होता है। प्राथमिक पहले अगर हम क्रम लगाते हैं जो तो क्रम लगाते हैं तो पहले हमारा आता है, पहले हमारा आता है क्रम अगर हम लगाते हैं पहले आता है प्राथमिक रंग, फिर आता है द्वितीयक रंग, द्वितीयक रंग के बाद आता है माध्यमिक रंग। इस सब के बारे में हमको डिटेल पढ़ना है। माध्यमिक रंग, फिर आता है हमारा तृतीयक रंग, फिर आता है हमारा चतुर्थ श्रेणी का रंग। अगर क्रम लगाने क्रम लगाने के लिए वैसे कई बार भी पूछता है, क्रम लगाने के लिए आ गया कि रंगों के जो चक्र होते हैं उनका क्रम लगाइए, तो पहले प्राथमिक रंग, फिर द्वितीयक रंग, द्वितीयक रंग के बाद तृतीयक रंग नहीं आएगा, पहले माध्यमिक रंग आएगा, उसके बाद तृतीयक रंग और उसके बाद आते हैं हमारे चतुर्थक रंग। तो यहाँ पे प्राथमिक रंग हमने जान लिया कि कौन से होते हैं और द्वितीयक रंग को जान लिया। अब देखते हैं कि हमारे जो तृतीयक कलर हैं, तृतीयक कलर क्या होते हैं कि एक प्राथमिक और एक द्वितीयक को जब आपस में मिलाया जाता है तो वहां पे जो कलर बनता है उसको तृतीयक रंग कहा जाता है। दो प्राथमिक को आपस में मिलाया तो एक द्वितीयक रंग बना, और एक प्राथमिक और एक द्वितीयक को जब आपस में मिलाया जाता है तो वहां पे जो रंग बनता है उसे तृतीयक रंग कहा जाता है। जैसे कि जैसे कि पीला और नारंगी को जब हम आपस में मिलाते हैं, पीला हमारा प्राथमिक रंग और नारंगी हमारा द्वितीयक रंग, पीला नारंगी को आपस में मिलाएंगे तो हमको जो कलर मिलेगा वो होगा नारंगी पीला। फिर हमने नारंगी और लाल को आपस में मिलाया तो यहाँ पे हमको मिला नारंगी लाल। फिर हमने लाल और बैगनी, लाल हमारा प्राथमिक रंग, बैगनी हमारा द्वितीयक रंग, तो एक प्राथमिक एक द्वितीयक को मिला दिया तो फिर हमारा माध्यमिक रंग बना। तो यहाँ पे जो हमारा रंग बना वो कहलाएगा बैगनी लाल। ये दो कलर क्यों लिखा जा रहा है? क्योंकि जो कलर इन दो प्राथमिक, एक प्राथमिक और एक द्वितीयक से मिला के जो कलर बनता है उसमें क्या होता है कि दोनों कलर की क्वालिटी आती है। जैसे आप लोग धानी रंग देखते होगे, धानी में हरा भी दिखाई देता है और पीला भी दिखाई देता है, तो उसे हरा पीला कहा जाएगा। तो वहीं पे उसी तरह से जो माध्यमिक रंग जो हमको पीला और नारंगी मिला के हमने जो रंग बनाया उसमें नारंगी रंग भी दिखाई देगा और पीला रंग भी दिखाई देगा, इसलिए यहाँ पे जो रंग बना वो नारंगी पीला रंग कहलाया। फिर आते हैं इधर, यहाँ पे नीला हमारा एक प्राथमिक रंग और एक द्वितीयक बैगनी रंग को जब हमने आपस में मिलाया तो यहाँ पे जो रंग बना उसे बैगनी नीला रंग कहते हैं।
वहीं पे एक हरा द्वितीयक रंग और नीला प्राथमिक रंग को मिला दिया गया तो यहाँ पे जो कलर बना उसे हरा नीला रंग कहा गया। फिर आते हैं पीला हरा, तो यहाँ पे जो कलर बना उसे हरा पीला रंग कहा गया। इसका नोट्स आप लोगों को मिल जाएगा तो ज्यादा क्लियर हो जाएगा, इसको एक बार देखिएगा। तो यहाँ पे जो रंग के सिद्धांत है, प्राथमिक रंग तीन होते हैं, ये चक्र आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा तो सारा इसका जितना भी अगर क्वेश्चन आएगा वो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अगर ये इस सर्कल को बना के हम लोग इसकी पढ़ाई करते हैं तो प्राथमिक रंग पीला लाल नीला, दो प्राथमिक रंगों को मिलाया हमने तो हमारा नारंगी रंग हमारा द्वितीयक रंग बना और हमारे द्वितीयक रंग के अंतर्गत नारंगी हरा और बैंगनी रंग आते हैं। फिर आता है हमारा माध्यमिक रंग। माध्यमिक रंग में क्या होता है कि एक प्राथमिक रंग और एक द्वितीयक रंग को जब हम आपस में मिलाते हैं तो वहां पे जो कलर बनता है उसे हम माध्यमिक रंग कहते हैं। नारंगी पीला, नारंगी लाल, बैंगनी लाल, बैंगनी नीला, हरा नीला, हरा पीला, ये सारे माध्यमिक रंग की श्रेणी में आते हैं। रसायन शास्त्रीय सिद्धांत के अनुसार जो प्राथमिक रंग होते हैं यानी कि प्राइमरी रंग लाल, पीला और नीला होता है। फिर इन रंगों के मिश्रण से विविध रंग, इन दोनों ही रंगों को आखिर में हमने बस जो प्राथमिक रंग था उन्हीं रंगों को मिश्रण से ही तो हमने अल और कई कई तरह के रंग बनाए हैं। तो इन्हें आ, इन रंगों के मिश्रण से विविध रंग तैयार किए जाते हैं। इन्हें सहायक रंग या सेकेंडरी कलर भी कहा जाता है। जो द्वितीयक रंग होते हैं उन्हें सहायक रंग या सेकेंडरी कलर भी कहा जाता है। और द्वितीयक रंग के अंतर्गत हमारे कौन-कौन से रंग आते हैं? नारंगी, हरा और बैंगनी। ठीक है, जो मध्यस्थ कलर होते हैं, एक प्राथमिक तथा उसके समीपवर्ती जो द्वितीयक रंग होता है, जो प्राथमिक रंग है उसके समीप का ही हमने सहायक रंग लिया था, तो जो प्राथमिक रंग होते हैं उसके समीप का जो भी सहायक रंग होता है उसको मिला करके जो कलर बनता है उसे हम कहते हैं मध्यवर्ती रंग। जैसे लाल नारंगी, नारंगी लाल, पीला नारंगी हमने मिला दिया तो नारंगी पीला बना आदि। ये सब बारह रंग जो होते हैं, बारह रंग स्तरीय रंग कहलाते हैं जो एक प्राथमिक और एक द्वितीयक को मिलाने से बनता है। उम्मीद है कि ये आप लोगों का पूरा क्लियर होगा और अच्छे से समझ में आ गया, आ गया होगा अभी तक कि प्राथमिक रंग कौन से होते हैं, द्वितीयक रंग कौन से होते हैं और माध्यमिक रंग कौन से होते हैं। आगे हम लोग अभी तृतीय चतुर्थक के बारे में भी पढ़ेंगे, लेकिन अगर हम लोग सिद्धांत पढ़ रहे हैं तो इन्होंने बस तीन रंग बताए थे। रसायन शास्त्र सिद्धांत में बस रंगों के इन्होंने तीन भागों में बांटा, प्राथमिक रंग, माध्यमिक रंग और प्राथमिक रंग, द्वितीयक रंग और माध्यमिक रंग। प्राथमिक रंग को तीन बताया है इन्होंने। अब आ जाता है हमारा भौतिक शास्त्रीय सिद्धांत। भौतिक शास्त्रीय सिद्धांत में बताया गया कि जो प्राथमिक रंग, इन्होंने प्राथमिक रंग को भी तीन बताया है, इन्होंने भी, लेकिन इन्होंने अलग अलग बताया। इन्होंने बताया कि प्राथमिक रंग जो होते हैं तीन होते हैं, लाल स्कारलेट लाल होता है, हरा एमराल्ड और जामुनी जो होता है वो नीला बैगनी लिए हुए होता है। यानी कि लाल जो होता है स्कारलेट कलर का, हरा एमराल्ड और जामुनी जो होता है नीला बैगनी, नीला बैगनी मिश्रण करके जो जामुनी कलर बनता है उसको उन्होंने बताया कि ये तीनों कलर जो होते हैं वो प्राथमिक रंग की श्रेणी में आते हैं। द्वितीयक रंग को इन्होंने बताया कि वह होते हैं जो पीला होता है, और जो पीला कलर होता है बिल्कुल पीला जैसे नहीं, जैसे प्राथमिक रंगों में हम हम लोगों ने पढ़ा था अभी भौतिक शास्त्रीय सिद्ध, रसायन शास्त्रीय सिद्धांत में कि जो पीला रंग होता है वो गाढ़ा पीला होता है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने जो बताया है रसायन भौतिक शास्त्रीय सिद्धांत में कि पीला रंग जो होता है वो थोड़ा सा नारंगी लिए हुए होता है, और नीला और लाल बैगनी, नीला और लाल बैगनी, पीला जो नारंगी लिए हुए होता है और नीला और लाल बैगनी, ये सारे द्वितीयक रंग के श्रेणी में आते हैं। भौतिक शास्त्रीय सिद्धांत कहता है कि जो प्राथमिक रंग होते हैं वो तीन होते हैं, लाल, हरा और जामुनी, और इन तीनों रंगों के संयोग से जो रंग बनाए जाते हैं उन्हें द्वितीयक रंग कहते हैं। जैसे कि पीला, पीला जो होता है थोड़ा सा नारंगी लिए हुए होता है, नीला होता है और लाल बैगनी होता है। फिर आता है हमारा मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। मनोवैज्ञानिक सिद्धांत क्या बताता है कि वह सिद्धांत जो हमारे नेत्र के प्रभाव से संबंधित होती है, यानी कि हमारी आंखें कौन से रंगों को देखकर किस प्रकार के प्रभाव को उत्पन्न करती हैं, वह मनोवैज्ञानिक सिद्धांत बताता है। इन्होंने बताया है कि रंग प्रमुख रूप से चार होते हैं। इन्होंने रंगों को चार भागों में बांटा, लाल, हरा, पीला, पीला, नीला। मनोवैज्ञानिक सिद्धांत में एकदम बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत में रंग को चार भागों में बांटा गया है, लाल, हरा, पीला और नीला। और इन रंगों के संयोग से दो प्राथमिक रंगों को भी, इसमें भी सब जगह यही कि दो प्राथमिक रंगों को मिलाया फिर हमारा द्वितीयक रंग बना। तो इनका जो सहायक रंग होता है द्वितीयक रंग, वो है नारंगी, जो लाल पीले के संयोग से बना, पीला हरा, हरा और यहाँ पे नीला। लाल पीले के संयोग से जो रंग बना वो द्वितीयक रंग हमारा बना नारंगी रंग। पीला हरा को जब हमने मिलाया तो जो रंग बना पीला हरा, यानी कि जो धानी कलर उसमें पीला भी है और हरा भी है, तो इसको पीला हरा कहा गया। वहीं पे जब नीले हरे हरे को मिलाया गया तो जो रंग बना उसमें नीला हरा प्रमुख रूप से दिखाई दिया, और वहीं पे लाल नीला रंग मिला दिया गया तो कौन सा कलर बना, बैगनी रंग बना। इसको हम लोग समझते हैं अच्छे से।
जैसे कि प्राथमिक लाल पीला मिलाया, लाल पीला जब हमने मिलाया तो वहां पे जो कलर बना उसे कहते हैं नारंगी, ठीक है। लाल नीला को आपस में मिलाया तो जो, जो द्वितीयक रंग बना वह कहलाया बैगनी रंग। वहीं पे हरा नीला के संयोग से जो रंग बना वह हरा नीला या नीला हरा कहलाया, ठीक है। और पीला हरा के जो संयोग से जो रंग बना उसे पीला हरा कहा गया। यानी कि इस रंग में, एक ही रंग में दोनों रंग के प्रभाव को देखा गया। मनोवैज्ञानिक सिद्धांत के अनुसार प्राथमिक रंग पीला, लाल, नीला, हरा होता है। द्वितीयक रंग नारंगी, बैगनी, हरा, नीला और लाल हरा होता है। ये द्वितीयक रंग होते हैं और लाल, पीला, हरा, नीला वो जो होते हैं वो प्राथमिक रंग होते हैं। किसके अनुसार? मनोवैज्ञानिक सिद्धांत के अनुसार। फिर आता है मुंसेल रंग प्रणाली। मुंसेल रंग प्रणाली क्या होता है कि यह जो होते हैं रंगों के इन्होंने आयाम के आधार पर या रंगों के गुण के आधार पर इन्होंने रंगों को वर्गीकृत किया है। इन्होंने रंगों के तीन गुण, तीन आयाम बताए। आयाम भी करके पूछ सकता है, गुण भी पूछ सकता है। तो इन्होंने रंगों के तीन गुण बताए हैं। पहला होता है ह्यू, दूसरा होता है यू या वर्ग। वर्ग भी ह्यू, ह्यू इंग्लिश शब्द है, हिंदी में उसे वर्ग कहते हैं। या होता है मूल्य, मूल्य या वैल्यू। फिर है तीव्रता। रंग के मुंसेल रंग प्रणाली में रंग के तीन आयाम बताए गए, ह्यू, मूल्य और क्रोमा। ये तीनों शब्द जो होते हैं बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं कि इसका क्या मतलब होता है, ह्यू का क्या मतलब होता है, मूल्य का क्या मतलब होता है और क्रोमा का क्या मतलब होता है। तो इन ये सब जो होते हैं रंगों के गुण भी इन्हें कहा जाता है। ह्यू, मूल्य, क्रोमा जो होते हैं इन्हें रंगों के गुण भी कहा जाता है। अभी हम आगे ह्यू, मूल्य, क्रोमा को डिटेल पढ़ेंगे। अभी देख लेते हैं कि रंगों के जो सिद्धांत हैं इन्हें और भी दो रूपों में बांटा गया। एक होता है प्राग प्रणाली और दूसरा होता है मुंसेल प्रणाली। मुंसेल प्रणाली में ह्यू, मूल्य, क्रोमा बताया गया। प्राग प्रणाली में वही प्राथमिक रंग, द्वितीयक रंग, माध्यमिक रंग, तृतीयक रंग, चतुर्थक रंग, इस प्रकार से रंगों को वर्गीकृत किया गया। प्राग के सिद्धांत में केवल रंगों की विशेषता और रंगों की श्रेणियां बताई गई। प्राग ने रंगों की विशेषता बताया कि कौन सा रंग हमारे ऊपर किस तरह से प्रभावित करता है, कौन से रंग की क्या विशेषता होती है या जो रंग होते हैं उन्हें किस तरह से वर्गीकृत किया जा सकता है। रंगों की तीन विशेषता या गुण होते हैं। रंगों के जो गुण होते हैं वो तीन होते हैं। पहला होता है इन्हें रंगों के परिमाण या रंगों के विम भी कहा जाता है। ये इसलिए अलग-अलग नाम बताया जा रहा है क्योंकि अगर एग्जाम में कुछ भी करके पूछे कि रंगों के परिमाण किसे कहते हैं, रंगों के विम किसे कहते हैं, रंगों के गुण किसे कहते हैं, ये सारे एक ही नाम होते हैं। और जो ह्यू मूल्य क्रोमा होता है वह तीनों एक दूसरे से संबंधित होते हैं। पहला आता है ह्यू। जब भी ह्यू दिखाई दे आप लोगों को तो ये समझिएगा ह्यू का अर्थ होता है रंगों के नाम। जैसे कि हम कहते हैं ना, ये पीला रंग है, नीला रंग है, काला रंग है, सफेद रंग है, यही रंगों के नाम को ह्यू कहा जाता है। जो हम रंगों को नाम लेके पुकारते हैं वही ह्यू कहलाता है, रंगों के नाम ही ह्यू कहलाते हैं। जैसे कि जो हमारा लाल रंग, नीला रंग, हरा रंग, पीला रंग, जो भी रंगों का नाम लेते हैं वह उसका ह्यू कहलाता है। एक व्यक्ति के मनोभावों पर भी रंग का विशेष प्रभाव पड़ता है। जैसे कि जो हरा रंग होता है, पीला रंग, नारंगी रंग, लाल और जामुन, ये ऐसे कलर हैं, इनका अगर ज्यादा प्रयोग घर में भी या किसी जगह पे प्रयोग किया जाता है तो वहां पे व्यक्ति जो होते हैं जल्दी थक जाते हैं, क्योंकि ये तीव्र रंग की श्रेणी में आते हैं। लाल रंग बहुत ज्यादा रूम में लाल रंग लगा होता है तो थोड़ी देर बाद थकावट महसूस होने लगती है। तो लाल रंग, हरा रंग, पीला रंग, नारंगी रंग जो तीव्र रंग होते हैं, अगर उनका ज्यादा प्रयोग किया जाता है तो ये जल्दी से थकावट उत्पन्न करते हैं। बल्कि जो मध्यवर्ती रंग होते हैं जैसे कि पीला हरा, पीला नारंगी और लाल नारंगी या नीला जामुनी, इन रंगों से भी व्यक्ति थकता है लेकिन कम थकता है। ये जो प्राथमिक जो तीव्र रंग थे उनकी अपेक्षा ये रंग जो होते हैं थकावट को थोड़े से कम करते हैं, थकावट उत्पन्न करते हैं लेकिन थोड़े से कम करते हैं। वहीं पर जो गर्म रंग होते हैं, गर्म रंग क्या होते हैं कि वह प्रसन्नतादायक होते हैं। जो भी गर्म रंग जैसे कि हमारा पीला रंग, लाल रंग जो होते हैं वो गर्म रंग की श्रेणी में आते हैं, नारंगी रंग गर्म रंग की श्रेणी में आते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये प्रसन्नतादायक तो होते हैं लेकिन ज्यादा जब इनका प्रयोग कर लिया जाता है तो वह उत्तेजक भी हो जाते हैं। तो ये रंग प्रसन्नतादायक होने के साथ साथ उत्तेजक भी होते हैं। और जितने भी हमारे ठंडे रंग होते हैं, ठंडे रंग जो होते हैं वह शांति और विश्रामदायक होते हैं। ठंडे रंग जो होते हैं वह शांति प्रदान करते हैं और विश्रामदायक होते हैं। अक्सर आप लोग देखते हो घरों में हल्के जो पूरा घर का कलर किया था वो हल्के कलर से किया जाता है, क्योंकि जो ठंडे रंग होते हैं वह शांति प्रदान करते हैं और विश्राम की अनुभूति उत्पन्न करते हैं। लेकिन ज्यादा अगर ठंडे रंग का प्रयोग कर लिया जाता है तो वह निराशावादी भी हो जाते हैं। ज्यादा अगर लंबे क्षेत्र में ज्यादा हल्के रंग का प्रयोग किया जाए, क्या हल्का ब्लू या ज्यादा कर लिया जाता है तो वो निराशावादी भी होते हैं। वहां पे किसी प्रकार की उत्तेजना का आभास नहीं होता है। किसी भी वस्तु में, किसी भी वस्तु में अगर हम दो शब्द होता है, एक होता है टिंट और एक होता है शेड। ये बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, टिंट और शेड यहाँ पे लिखा होगा।
टिंट, टिंट दो शब्द होता है, टिंट होता है और होता है सिड। टिंट का क्या मतलब होता है कि किसी भी वस्तु में जब हम सफेद रंग मिला देते हैं तो वह अपने वास्तविक कलर से जब हल्का हो जाता है तो उसे टिंट कहा गया है। वहीं पे किसी भी रंग में जब हम काला रंग मिला देते हैं और वह अपने वास्तविक रंग से और भी अधिक गाढ़ा हो जाता है तो उसे सिड कहा जाता है। किसी वस्तु का रंग सफेद दिखता है तो उस वस्तु की ने लहरों की समस्त लंबाई को सामान्य रूप से हमारे नेत्र को परावर्तित किया है। यानी कि अगर हम किसी भी कलर को, सफेद कलर अगर हम देखते हैं तो यानी कि जो हमारे जो प्रकाश की लहरें हैं वह सभी सभी लहरों को, सभी रंगों को परावर्तित कर दी हैं, इसलिए कोई वस्तु हमको सफेद दिखाई देती है। लेकिन वहीं पे अगर हमको कोई कलर हरा दिखाई देता है, अगर कोई वस्तु हमको हरी दिखाई देती है तो प्रकाश की, अगर कोई वस्तु हमको हरी दिखाई देती है तो प्रकाश की लहर जो रंगों को अवशोषित कर ली है, सारे रंगों को उन्होंने अवशोषित कर लिया है, लेकिन जो हरा रंग है वह उस मात्रा में अवशोषित नहीं हुआ है, हरा रंग परावर्तित हो रहा है, इसलिए उस वस्तु हमें हरी दिखाई देती है। सफेद कलर के लिए ये नियम है कि जब प्रकाश की लहरें सारे रंगों को परावर्तित कर देती हैं तो हमें सफेद रंग दिखाई देता है। लेकिन अगर किसी वस्तु में अगर हमको हरा रंग दिखाई दे रहा है या लाल दिखाई दे रहा है तो जितने भी प्रकाश की लहरें वह सारी रंगों को अवशोषित अभिशोषित कर ली हैं और जो हर लाल रंग हमको दिखाई दे रहा है उसकी जो लहर होती है वह उस मात्रा में अभिशोषित नहीं हुई रहती है, वह परावर्तित हुई रहती है, इसलिए हमें वह वस्तु हरी या लाल दिखाई देती है। ठीक है, काला रंग जो होता है वह प्रकाश की अनुपस्थिति के कारण दिखाई देता है। जो काला, काला रंग होते हैं वह प्रकाश की अनुपस्थिति के कारण दिखाई देते हैं। जो नेत्रों द्वारा प्रकाश की समस्त किरणों के शोषण के द्वारा, जैसे कि सफेद रंग क्या होता है, प्रकाश की सभी किरणों को परावर्तित करने से दिखाई देता है, वैसे ही प्रकाश की जो भी लहर होती हैं जो शोषित हो जाती हैं, अभिशोषित हो जाती हैं, उनसे जो कलर दिखाई देता है वह काला होता है। और प्रकाश न भी रहे, रूम में अंधेरा रहता है तो हमको बस एक ही कलर दिखाई देता है, ब्लैक कलर। ठीक है, फिर आता है मूल्य। यू मूल्य क्रोमा तीन रंगों के गुण हैं। यू हमने जाना, यू क्या होते हैं, रंगों के नाम होते हैं। वहीं पे जो मूल्य होता है, मूल्य रंगों के हल्केपन व गहरेपन को दर्शाता है। यानी कि कोई जब कलर होता है तो हम लोग कहते हैं ये कलर बहुत हल्का है, ये कलर बहुत डार्क है, तो यह रंगों के वैल्यू या रंगों के मूल्य होते हैं जो रंगों के हल्केपन और गहरेपन को दर्शाते हैं। कोई रंग कितना हल्का है, कितना ज्यादा है, वह उसके मूल्य को निर्धारित करते हैं। और जो रंग जितना मूल्य का निर्धारण काले और सफेद रंग के बीच में होता है। जो मूल्य का निर्धारण होता है वह काले और सफेद रंग के बीच में होता है। क्यों होता है? क्योंकि काला रंग से डार्क कोई रंग नहीं होता और सफेद रंग से हल्का कोई भी रंग नहीं होता, इसलिए मूल्य का निर्धारण सदैव काले और सफेद रंग में किया जाता है। सफेद रंग का मूल्य क्या होता है? सफेद रंग से हल्का कोई भी रंग नहीं होता है, इसलिए सफेद रंग का जो मूल्य होता है वो सबसे कम होता है। कई जगह आप लोग ये पढ़ोगे कि जो सफेद रंग होते हैं उनके मूल्य हाई होते हैं, लेकिन नहीं, सफेद रंग के जो मूल्य होते हैं वो कम होते हैं, क्योंकि इससे हल्का कोई भी रंग नहीं होता है और जितने भी गाढ़े रंग होते हैं उनका मूल्य उतना ही ज्यादा होता है। यानी सफेद रंग का मूल्य सबसे कम होता है और जितने जो काला रंग होता है उनका मूल्य क्या होता है, सबसे ज्यादा होता है। ठीक है, सफेद रंग का मूल्य सबसे कम क्योंकि यह बहुत हल्का रंग है, सबसे हल्का रंग है, और वहीं पे काला रंग जिसका मूल्य सबसे ज्यादा क्योंकि इससे गाढ़ा कोई भी रंग नहीं होता है। और जितने भी रंग आते हैं जो काले व सफेद के बीच में आते हैं, काले सफेद के बीच में बहुत सारे रंग आते हैं, वो सारे मध्यम मूल्य के अंतर्गत आते हैं। रंगों के मूल्य को परिवर्तित किया जा सकता है, हम रंगों के मूल्य को घटा बढ़ा सकते हैं। जैसे कि सफेद में अगर हम कोई गाढ़ा कलर मिला देते हैं, ब्लैक कलर मिला देते हैं, तो क्या हो जाएगा, उनका मूल्य बढ़ जाएगा। वहीं पे गाढ़े कलर में जो गाढ़ा मूल्य है उसमें हम सफेद रंग को मिला देंगे तो वो क्या हो जाएगा, उनका मूल्य जो होगा वो कम हो जाएगा। तो इसी प्रकार रंगों में जो गाढ़े मूल्य, ज्यादा मूल्य और कम मूल्य के रंगों को मिला के हम रंगों के मूल्य को घटा बढ़ा सकते हैं। टिंट को एक बार और देखिए कि जिस भी वस्तु में, कोई भी वस्तु में जब हम सफेद रंग को मिला देते हैं और जब वह रंग क्या होता है, अपने वास्तविक रंग से हल्का हो जाता है। कोई भी वस्तु में जब हम सफेद रंग मिलाते हैं, जो गाढ़ा कलर होता है उसमें अगर हम सफेद रंग मिला देते हैं और वह अपने वास्तविक रंग से हल्का हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं, उसे टिंट कहा जाता है। वास्तविक जब वस्त्रों का मूल्य, किसी भी वस्तु का मूल्य कम हो जाता है तो उसे टिंट कहा जाता है। नेक्स्ट होता है जिन रंगों में काला रंग मिला दिया जाता है, शेड यानी कि शाम से समझना, शाम यानी कि अंधेरा रात, गाढ़ा यानी कि जब हम किसी भी रंग में काला रंग, जब कभी हल्के रंग में हम काला रंग को मिला देते हैं तो उनका मूल्य और भी अधिक बढ़ जाता है और वह अपने वास्तविक रंग से और भी अधिक गाढ़े हो जाते हैं, तो उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें शेड कहा जाता है।
वह हल्के रंग जिसमें हमने कोई और गाढ़े रंग को मिला दिया, जिससे कि वह अपने मूल्य से उसका वो, वो हल्का रंग था वो और भी अधिक गाढ़ा हो गया, तो इसे क्या कहते हैं, इसे शेड कहा जाता है। यानी कि हल्के रंग में काले रंग को मिला देना जिससे कि उसकी मूल्य जो होती है वो बढ़ जाए, उसे शेड कहा जाता है। कम मूल्य के रंगों के प्रयोग से, कम मूल्य के रंगों के प्रयोग से आकार व लंबाई बढ़ जाता है। जैसे देखोगे आप लोग जो हल्के कलर होते हैं, अभी हमने बताया ना कि हल्के कलर जो अगर हम रूम में लगा देते हैं तो क्या होता है, रूम हमको बड़ा दिखाई देता है। वहीं पे अगर कोई हमको दूर से आता हुआ दिखाई देता है, दूर पे अगर कोई वस्त्र पहना हुआ, अगर गाढ़े कलर का वस्त्र है पहना तो दूर से भी हमको वो दिखाई देगा, लेकिन जब हल्के कलर पहनेगा तो वो दूर से हमको बिल्कुल नहीं दिखाई देगा। तो जो कम मूल्य वाले रंग होते हैं वह आकार को, यानी कि घर में अगर हम उसका प्रयोग करते हैं तो वह घर के आकार को और उसकी लंबाई को और भी अधिक बढ़ा देता है। वहीं पे जब हम अधिक मूल्य के रंग का प्रयोग करते हैं, अगर हमने घर को गाढ़े कलर से कलर किया है तो वह घर हमारा छोटा दिखाई देता है, तो वहीं पे उसकी आकार व लंबाई क्या होती है, वो कम हो जाती है। प्राग ने रंग के लिए निम्न बातों को स्पष्ट किया है। मुंसेल ने प्राग ने रंगों के लिए कुछ निम्न बातें बताई हैं। वो क्या होता है, उन्होंने बताया कि जो सफेद रंग होते हैं वह वस्तु के आकार को बढ़ा करने वाले होते हैं, वहीं पे काला रंग जो होता है वह वस्तु के आकार को छोटा करता है। आप लोग खुद देखोगे अगर रूम ने रूम में हमने ब्लैक पर्दा लगा दिया तो ये ऐसा लगता है कि वो पास आ रहा है, बिल्कुल छोटा हो दिखाई देता है चीजें, मतलब रूम हमारा छोटा दिखाई देगा। वहीं पे अगर हम वहां पे हल्के कलर के कपड़े चीजें लगा देते हैं तो वह हमको दूर जाता हुआ सा दिखाई देता है। तो काला रंग वस्तु के आकार को घटाता है। ग्रे रंग क्या होते हैं, यह उदासीनता के प्रतीक होते हैं। ग्रे रंग पतझड़ के उदासीनता के प्रतीक होते हैं। हमने ह्यू देख लिया, मूल्य ह्यू रंगों के नाम, मूल्य क्या है, रंगों के हल्केपन और गहरेपन को इंगित करता है। वहीं पे जो क्रोमा या तीव्रता होती है यह क्या प्रदर्शित करता है, यह रंगों के चमक को और उनके धुंधलेपन को इंगित करता है। कोई रंग जो है वो कितना चमकदार है, कोई रंग है वो कितना धुंधलापन लिए हुए हैं, यह प्रदर्शित करता है क्रोमा। जैसे कि आप लोग देखते होंगे कि जो गर्म रंग होते हैं हमारे, जो लाल रंग होते हैं वो बहुत ज्यादा चमकीले होते हैं। वहीं पे जो ठंडे रंग होते हैं हमारे वो क्या होते हैं, थोड़े से धुंधलेपन लिए हुए होते हैं। तो रंग जो होते हैं वह क्रोमा जो होता है वह रंगों के चमक और उनके धुंधलेपन को प्रदर्शित करता है। रंगों की शक्ति और कमजोरी को भी ये प्रदर्शित करता है कि कौन सा रंग तो कित, रंग कितना तीव्र है, कौन सा रंग कितना कमजोर है।
यू मूल्य क्रोमा रंगों के जो तीन गुण थे, आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। फिर आता है हमारा रंगों का वर्गीकरण। रंगों को अनेक रूपों में वर्गीकृत किया गया है, जैसे कि गर्म तथा ठंडे रंग। कुछ रंग गर्म रंग की श्रेणी में आते हैं, कुछ रंग ठंडे रंगों की श्रेणी में आते हैं। अगर कभी गर्म रंग ठंडा रंग पूछता है तो ये आप लोग ध्यान देना कि जो आग होता है, आग कैसा होता है? गर्म होता है। सूर्य कैसे होते हैं? सूर्य एकदम गर्म होता है। कलर क्या होता है उनका? लाल, पीला, नारंगी। यानी कि जो लाल, पीला, नारंगी रंग है वह गर्म रंग की श्रेणी में आता है। उसी तरह से जो ठंडा रंग होता है, आसमान क्या है, सुबह सुबह अगर देखते हैं हम लोग आसमान नीला नीला दिखाई देता है, शाम को भी नीला, और वो शीतलता का आभास देते हैं। तो जो नीला रंग होता है, आसमानी रंग होता है, यह ठंडे रंगों की श्रेणी में आते हैं। लेकिन जो हमारा लाल, पीला, नारंगी रंग होता है वह गर्म रंगों की श्रेणी में आते हैं। लाल पीला रंग गर्म रंग कहलाता है, जबकि नीला रंग, हरा रंग और जामुनी रंग जो होता है, नीला रंग, हरा रंग जो होता है, हरा रंग को मध्यम मूल्य का भी कहा जाता है, क्योंकि हरे रंग में अगर पीला रंग ज्यादा दिखाई देगा, जैसे कि कुछ आप लोग हरा रंग देखते होंगे जो ज्यादा धानीपन लिए होता है, हरे रंग में अगर पीला रंग ज्यादा है तो वो गर्म रंग की श्रेणी में आएगा, लेकिन हरे रंग में अगर नीले रंग की प्रमुखता है तो वह किस रंग में आएगा, वह शीतलता ठंडे रंग के अंतर्गत आएगा। तो ये नीला, हरा और जामुनी रंग ठंडे रंगों की श्रेणी में आता है। नेक्स्ट आता है भारी तथा हल्के रंग। सबसे अधिक नीला और जामुनी रंग क्या होते हैं, वो सबसे अधिक हल्के रंग होते हैं। कुछ रंग बहुत भारीपन का एहसास देते हैं, जबकि कुछ रंग जो होते हैं वो हल्केपन का एहसास देते हैं। तो रंगों के भारीपन और हल्केपन के आधार पर भी उनको वर्गीकृत किया गया है। जो नीला और जामुनी रंग होते हैं वह सबसे हल्के रंग होते हैं। वहीं पे जो हरा रंग और लाल रंग और पीला रंग होता है, जो हरा, लाल और पीला रंग तो सबसे भारी रंग माना गया है, लेकिन जो हरा रंग होता है वह लाल पीले की अपेक्षा कम भारी होता है। सबसे भारी रंग लाल पीला होता है, सबसे हल्का रंग नीला और जामुनी होता है। और जो हरा रंग को माना गया है वो बीच के रंग को माना गया, ना वो ज्यादा भारी होता है ना ज्यादा हल्का होता है, जबकि लाल और पीला रंग जो होता है सबसे भारी दिखाई देता है। जो ग्रे रंग होता है, ग्रे रंग के, ग्रे रंग का जो वजन होता है वह समान दिखाई देता है। लाल रंग, पीला रंग सबसे भारी रंग की श्रेणी में आते हैं, नीला रंग, जामुनी रंग हल्के रंग की श्रेणी में आते हैं, जबकि जो हरा रंग होता है वह लाल रंग से, लाल और पीले रंग से थोड़ा सा कम भारी होता है। लेकिन जो ग्रे रंग होते हैं वह समान दिखाई देते हैं, न ज्यादा भारी होते हैं न ज्यादा हल्के होते हैं।
नेक्स्ट है, आगे आने वाले व पीछे हटने वाले रंग। कुछ रंग ऐसे होते हैं जो आगे आते हुए प्रतीत होते हैं और कुछ रंग ऐसे होते हैं जो पीछे जाते हुए से प्रतीत होते हैं। जैसे सबसे अधिक आगे आने वाले रंग पीला, नारंगी, लाल, हरा, जामुनी होता आता है। दूर से अगर कोई रेड कलर का वस्त्र पहन के आ रहा है तो वो हमको दूर से दिखाई दे देगा, क्योंकि वह आगे आता हुआ सा प्रतीत होता है। वहीं पे कोई हल्का colour, white colour, cream colour पहना हुआ है तो हमको ज्यादा स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देता है। तो जो गाढ़े रंग होते हैं वह आगे आते हुए से प्रतीत होते हैं। इसके अंतर्गत पीला, नारंगी, लाल, हरा और जामुनी रंग आते हैं। सबसे कम आगे आने वाला रंग क्या होता है? नीला होता है। नीला जो होता है वह सबसे कम आगे आता हुआ सा प्रतीत होता है। जो आगे आने वाले रंग होते हैं, ये हम लोग पढ़े हैं, आगे वाले वाले रंग जो होते हैं वह कमरे को छोटापन का एहसास दिलाते हैं, लेकिन जो दूर जाने वाले रंग होते हैं वो कमरों को बड़ा सा प्रतीत कराते हैं, बड़े होने का आभास दिलाते हैं। फिर प्राग ने जो रंगों का वर्गीकरण किया है, इसमें जो सीक्वेंस होती है, जो इसके चरण है, वो ध्यान से देखिएगा। पहला आता है हमारा प्राथमिक रंग, फिर आता है द्वितीयक रंग, फिर माध्यमिक रंग, फिर तृतीयक रंग, उसके बाद आते हैं चतुर्थक रंग। बहुत ज्यादा कंफ्यूजन इसमें होती है, प्राथमिक द्वितीय के बाद तृतीयक हो जाता है, लेकिन प्राथमिक द्वितीय के बाद माध्यमिक आते हैं, फिर तृतीयक आते हैं, उसके बाद चतुर्थक रंग आते हैं। इसमें हम लोग प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक के बारे में पढ़ चुके हैं कि कौन से कलर को मिलाने से प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं, द्वितीयक कौन से होते हैं और तृतीयक कौन से होते हैं। प्राथमिक, द्वितीयक और माध्यमिक रंग हम लोगों ने पढ़ा था। अब हम लोग पढ़ेंगे तृतीयक रंग। प्राथमिक लाल, पीला, नीला, दो प्राथमिक मिलाया नारंगी, हरा, बैंगनी, द्वितीयक रंग मिला, और एक प्राथमिक एक माध्यमिक जब हम लोगों ने मिला, एक प्राथमिक और एक द्वितीयक जब आपस में मिलाया था तो जो रंग बना था वह माध्यमिक रंग कहलाता है। वहीं पे जो तृतीय कलर होता है, ये क्या होता है कि जब दो द्वितीयक रंगों को, जो द्वितीयक रंग कौन से होंगे, ऐसे हमने बनाया था, यहाँ पे पीला, ये प्राथमिक रंग, लाल ये भी प्राथमिक रंग, और ये नीला, ये भी प्राथमिक रंग। पीला लाल हमने मिलाया था तो क्या बना था, नारंगी रंग। पीला नीला मिलाया था तो बना था हरा रंग। लाल नीला मिला दिया गया था तो बना था बैगनी रंग।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है, जो तृतीयक रंग होते हैं वो दो द्वितीयक रंगों को, दो द्वितीयक रंगों को जब हम आपस में मिलाते हैं तो तृतीयक श्रेणी का रंग बनता है। जो और तृतीयक रंग जो होते हैं वह तटस्थ तथा उदास होते हैं। अगर हम जो दो द्वितीयक रंगों को मिलाएंगे तो हमारा जो पहले प्राथमिक रंग था वही बनेगा, लेकिन ये क्या करते हैं, इन्हें तृतीयक रंग कहा गया है। और प्राथमिक रंगों में जो चमक होती है वह चमक इसमें नहीं होती है। यह जो कलर होता है कैसा होता है, उदास होता है। तो दो प्राथमिक रंगों यानी कि जब हमने नारंगी हरा को आपस में मिलाया तो हमको तृतीयक श्रेणी का पीला रंग मिला। ठीक है, लाल और नीला को जब आपस में मिलाया तो वहां पे जब ना, नारंगी हरा को मिलाया तो द्वितीय श्रेणी का, तृतीय श्रेणी का हमको पीला रंग मिला। नारंगी और बैगनी को जब आपस में मिलाया गया तो हमारा तृतीय श्रेणी का लाल रंग बना। वहीं पे बैगनी और हरा को आपस में मिलाया गया तो क्या बना, तृतीय श्रेणी का हमारा नीला रंग प्राप्त हुआ। यानी कि जब दो द्वितीयक रंगों को आपस में मिलाया गया तो तृतीयक श्रेणी का रंग हमें प्राप्त हुआ। जो तृतीयक श्रेणी के रंग होते हैं कैसे होते हैं, मटमैला लाल, जो लाल पीला नीला जो हमारे प्राथमिक है वही द्वितीयक से प्राप्त होंगे, लेकिन वो कैसा दिखाई देगा, जो लाल रंग होते हैं वो मटमैला लाल होते हैं, मटमैला पीला और मटमैला नीला रंग हमको दिखाई देता है। कलर वही है लेकिन उसमें धुंधलेपन का आभास हो जाता है क्योंकि वो प्राथमिक रंग नहीं है। प्राथमिक रंग वह रंग होते हैं जिनको किसी भी रंगों को मिला के नहीं बनाया जा सकता, वह रंग बनते हैं, आखिर में द्वितीयक बने तो वही वही रंग बने, लेकिन उसमें क्या होता है, चमक का अभाव होता है। जैसे हरा नारंगी को आपस में मिलाया तो क्या बना हमारा, तृतीयक श्रेणी का पीला रंग बना। वहीं पे जब हरा बैगनी को मिलाया गया तो तृतीयक श्रेणी का नीला रंग बना। हरा बैगनी को जब हमने आपस में मिलाया तो तृतीयक श्रेणी का नीला रंग बना। वहीं पे बैगनी और नारंगी को जब आपस में मिलाया गया तो तृतीयक श्रेणी का लाल रंग बना। क्लियर है? फिर आते हैं चतुर्थ भागीय रंग। चतुर्थ भागीय यानी कि चतुर्थ श्रेणी के रंग क्या होते हैं, जब दो तृतीयक श्रेणी के रंगों को, जब दो तृतीयक श्रेणी के रंगों को आपस में मिलाते हैं तो चतुर्थ रंग प्राप्त होता है। बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, प्राथमिक रंग पीला लाल नीला, द्वितीयक रंग दो प्राथमिक को हमने आपस में मिलाया तो द्वितीयक रंग बना, एक प्राथमिक एक द्वितीयक को आपस में मिलाया तो हमारा कौन सा कलर बना, माध्यमिक रंग, और दो द्वितीयक को आपस में मिलाया तब हमारा तृतीयक रंग बना, और दो तृतीयक को आपस में मिलाया तो हमारा कौन सा रंग बना, चतुर्थ श्रेणी का रंग बना। तो ठीक है, दो द्वितीयक जो रंग हमारे कौन से मिले थे, द्वितीयक रंग हमारे जो आए, तृतीयक रंग जो आए थे वो पीला लाल नीला ही था, बस धुंधलापन लिए हुआ था, लेकिन पीला लाल नीला ही था, ठीक है। तो यहाँ कह रहा है ये तृतीयक रंग है, प्राथमिक रंग मत समझिए, ये तृतीयक रंग है। जो तृतीयक रंग होते हैं, दो तृतीयक रंगों को जब आपस में मिलाया गया तो हमको क्या बना, एक चतुर्थक रंग बना। तो पीला लाल मिला तो यहाँ पे जो रंग बनेगा वह नारंगी ही आएगा, लेकिन इसे क्या कहेंगे, चतुर्थ श्रेणी का नारंगी रंग, ठीक है। फिर आएगा पीला नीला मिल गया तो हमारा हरा, लेकिन चतुर्थ श्रेणी का ये हरा रंग, लाल नीला मिला तो चतुर्थ श्रेणी का हमारा बैगनी रंग बना, ठीक है। ये कलर के बारे में पूरा कंप्लीट हम लोगों ने पढ़ा कि कलर क्या है, कलर के कितने प्रकार होते हैं, कलर के क्या गुण हैं। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा अच्छे से। आगे हम लोग और भी टेक्सटाइल में भी और आगे पढ़ेंगे। नमस्कार, थैंक यू वेरी मच.